हाय दोस्तों, नमस्कार। आपके अपने चैनल Innovative G.S knowledge में स्वागत है। चलिए आज का पहला क्वेश्चन शुरू कर देते हैं फटाफट। पहला क्वेश्चन कि हाल ही में किस सरकार ने ग्यारह दशमलव पाँच मेगावाट बिजली संयंत्र की आधारशिला रखी है? तो याद रखिएगा कर्नाटका, कर्नाटका के बिदादी में ये स्थापित होने वाला है बिजली संयंत्र, ठीक है। इसका आंसर क्या होगा? कर्नाटका। कर्नाटका के बिदादी में, याद रखिएगा कहाँ पे? बिदादी, मैं लिख दे रहा हूँ, बिदादी में शुरू किया जा रहा है ये पहली बार, ठीक है। तो कर्नाटका की बात आई है तो कर्नाटका से संबंधित कुछ हम फैक्ट जान लेते हैं यहाँ पे, फिर आगे बढ़ते हैं। ये देखिए, जैसा कि कर्नाटका की पुनर्गठन यानी कर्नाटक राज्य का पुनर्गठन कब किया गया था? तो एक नवंबर उन्नीस सौ छप्पन को इसका पुनर्गठन किया गया था। राजधानी क्या है इसकी? बेंगलुरु। याद रखिएगा राजधानी कहाँ है? बेंगलुरु। और इसी बेंगलुरु क्या कहा जाता है? बागों की नगरी कहा जाता है और सिलिकॉन वैली कहा जाता है, ठीक है। राजधानी होगी। यहाँ के मुख्यमंत्री कौन है? <clears throat> सीएम यानी मुख्यमंत्री यहाँ पे कौन है? बी एस येदियुरप्पा जी यहाँ के मुख्यमंत्री हैं। राज्यपाल कौन है? वजुभाई वाला। ये देखिए वजुभाई वाला यहाँ के राज्यपाल। लोक नृत्य यहाँ का कौन कौन से आप लोगों को पता होगा, यक्षगान फेमस यहाँ का लोक नृत्य है। उसके बाद कुनिता करगा लांबी वीरगासे, ये यहाँ के प्रमुख लोक नृत्य है, ठीक है। इसके बाद देखते हैं वन्यजीव अभ्यारण्य यहाँ पे कौन कौन से हैं। बांदीपुर, राजीव गांधी, कुद्रेमुख, बन्नेरघट्टा, ये यहाँ के प्रमुख वन्यजीव अभ्यारण्य है। याद रखिएगा राजीव गांधी, कुद्रेमुख, बन्नेरघट्टा और बांदीपुर यहाँ के प्रमुख वन्यजीव अभ्यारण्य है, ठीक है। बात आई है कर्नाटका की, तो आप लोगों को पता होगा इसरो का मुख्यालय जो है वो कर्नाटका की राजधानी बेंगलुरु में ही है, ठीक है। इसलिए मैं यहाँ पे इसरो का जिक्र कर दिया। तो बेंगलोर में इसका क्या है? मुख्यालय कर्नाटका में ही है। इस किसका मुख्यालय है? इसरो का, ठीक है। इसरो का फुल फॉर्म हम लोगों को पता होगा, इंडियन स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन, ये इसरो का फुल फॉर्म है। स्थापना कब हुई थी इसकी? पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ उनहत्तर को। संस्थापक कौन था उसका, मतलब इसरो का संस्थापक कौन है? विक्रम साराभाई। इसका प्रक्षेपण केंद्र कहाँ से प्रक्षेपित किया जाता है? याद रखिएगा इसरो जो है अंतरिक्ष से संबंधित क्रियाविधियों को अंजाम देता है, ठीक है। अंतरिक्ष से संबंधित यानी स्पेस से संबंधित क्रियाविधि को ये अंजाम देता है कौन? इसरो। बट जो रक्षा से संबंधित है, जैसे मिसाइल हो गए, परमाणु बम हो गए, ये सारी चीज़ों को कौन करता है? डीआरडीओ करता है, डिफेंस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन, ठीक है। तो इसरो और डीआरडीओ ये दोनों में मतलब कंफ्यूज्ड मत होइएगा आप लोग। इसरो देखिए स्पेस से संबंधित है, डीआरडीओ जो है रक्षा से संबंधित है, ठीक है।
तो इसका प्रक्षेपण केंद्र कहाँ पे है? श्रीहरिकोटा। श्रीहरिकोटा कहाँ पे पड़ता है? ये स्थान है, ठीक है। श्रीहरिकोटा कहाँ पे है? आंध्र प्रदेश, एपी मतलब आंध्र प्रदेश। और इस श्रीहरिकोटा में उसका नाम क्या है? सतीश धवन अंतरिक्ष केंद्र। अंतरिक्ष केंद्र का क्या नाम है? सतीश धवन अंतरिक्ष केंद्र। ये कहाँ पे है? श्रीहरिकोटा में है। श्रीहरिकोटा कहाँ पे है? आंध्र प्रदेश में। आंध्र प्रदेश कहाँ है? भारत में, ठीक है, ये याद रखिएगा। उसके बाद इस इसरो का पहली बार स्वदेशी यान से कब भेजा गया था? मतलब पहला मिशन जो है स्वदेशी यान से कब भेजा गया था? तो 1980 में। स्वदेशी यान से, ये याद रखिए, क्या था उसका नाम? रोहिणी। ये एस एल वी से भेजा गया था, ठीक है। अब पहला इसका मिशन कौन सा था? ये देखिए स्वदेशी मिशन है और पहला मिशन ये है आर्यभट्ट, जो कि रूस के बैकानूर से भेजा गया था। जैसे यहाँ का श्रीहरिकोटा है वैसे ही रूस का बैकानूर है। <clears throat> किससे भेजा गया था? कास्मोस प्रक्षेपण यान से भेजा गया था। ये पहला उपग्रह है आर्यभट्ट जो है, ये पहला उपग्रह है जो कि 19 अप्रैल 1975 को भेजा गया था, ठीक है। कहाँ से? रूस से। रूस के कहाँ से? बैकानूर से। बैकानूर का अंतरिक्ष केंद्र है, ठीक है। उसके बाद इसका दूसरा उप, ये पहला उपग्रह था, दूसरा उपग्रह इसका भेजा गया था 7 जून उन्नीस सौ उन्यासी को। तो यहाँ से उम्मीद करते हैं आप लोगों को काफ़ी जानकारी मिली होगी कि कहाँ से कहाँ से इंटरलिंक हुआ है ये चीज़ें, ठीक है। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन बढ़ने से पहले थोड़ा सा देख लीजिए मैप, मतलब देखने की आदत बनाइएगा आप लोग। ये देखिए कर्नाटका की बात आई थी तो मैंने यहाँ पे कर्नाटका का मतलब लगा दिया है मैप, हालांकि पूरे भारत का लगा है, लेकिन रेड कलर वाला जो है ये कर्नाटका है, ठीक है। और इसके ऊपर ये आप लोगों को दिख रहा होगा महाराष्ट्र है, और इसके बगल में ये गोवा है, इधर है आपका केरल, और इधर है तमिलनाडु, इधर है ये आंध्र प्रदेश, आंध्र प्रदेश जस्ट ऊपर है तेलंगाना, ठीक है। तो ये हो गए इसके पड़ोसी राज्य कौन कौन से हैं? महाराष्ट्र है, गोवा है, केरल है, तमिलनाडु है, आंध्र प्रदेश है, तेलंगाना, ये इसके पड़ोसी राज्य हैं, याद रखिएगा एक बार। दूसरा क्वेश्चन है आज का हमारा दूसरा क्वेश्चन, हाल ही में भारत के किस राज्य में वित्तीय प्रबंधन क्रियाओं और परिचालन क्षमता में सुधार के लिए, या ध्यान से पढ़िएगा, सुधार के लिए 50 मिलियन अमेरिकी डॉलर के नीति आधारित ऋण समझौते पर एडीबी ने हस्ताक्षर किया है? किस राज्य के लिए, मतलब किस राज्य की उन्नत प्रगति के लिए एडीबी ने समझौता किया है? तो ये है पश्चिम बंगाल, ठीक है।
पश्चिम बंगाल के लिए एडीबी ने क्या दिया है? लोन दिया, सीधा सीधा समझिए भारत सरकार को, ठीक है। तो पश्चिम बंगाल पश्चिम बंगाल का पुनर्गठन कब किया गया था? एक नवंबर उन्नीस सौ छप्पन को, ठीक है। राजधानी इसकी क्या है? कोलकाता है। और मुख्यमंत्री कौन है यहाँ के? ममता बनर्जी हैं। राज्यपाल कौन है? जगदीप धनखड़ हैं यहाँ के। और यहाँ का पश्चिम बंगाल का लोक नृत्य कौन कौन सा है ये याद रखिएगा। कीर्तन, काठी, ढाली, जात्रा, बाउल, मरसरिया और क्या है? गंभीरा, ये यहाँ के लोक नृत्य हैं, ठीक है। भाषा यहाँ पे प्रमुख रूप से बांग्ला ही बोली जाती है। प्रमुख तथ्य यहाँ से इंपॉर्टेंट फैक्ट हम देख लेते हैं क्या क्या है। ये जो है भारत का सबसे बड़ा नगर कहलाता है। स्थिति इसकी कहाँ पे, ये कहाँ पे स्थित है? तो हुगली नदी के किनारे स्थित है, ये याद रखिएगा, आता है क्वेश्चन। उसके बाद शांति निकेतन विश्व भारती यूनिवर्सिटी यहीं पे है, जो कि रविंद्रनाथ टैगोर द्वारा स्थापित किया गया था। कहाँ पे है ये? पश्चिम बंगाल में, पश्चिम बंगाल के वर्धमान जिले में है, ठीक है। और पश्चिम बंगाल में कुल उन्नीस जिले हैं। तो ये हो गया पूरा पश्चिम बंगाल का इतिहास और भूगोल, ठीक। याद रखिए पश्चिम बंगाल के लिए एडीबी ने हाल ही में अभी ऋण समझौते पर हस्ताक्षर किया, ठीक है। पश्चिम बंगाल से थोड़ा सा और देख लीजिए, इम्पॉर्टेंट फैक्ट क्या है कि यहीं पे जो है टाइगर रिजर्व सुंदरवन और बुक्सा है। मतलब पश्चिम बंगाल में टाइगर रिजर्व सुंदरवन और बुक्सा, ये दो एरियाज हैं, ठीक है। और यहीं पे एलिफेंट रिजर्व भी है, मयूर झरना, पूर्वी द्वार। एलिफेंट रिजर्व कौन कौन से हैं यहाँ पे? मयूर झरना, पूर्वी द्वार। उसके बाद यहाँ पे नेशनल पार्क कौन कौन से, यानी कि राष्ट्रीय उद्यान यहाँ पे कौन कौन से, तो यहाँ पे कुल राष्ट्रीय उद्यानों की संख्या कितनी है? छः। कौन कौन से? बुक्सा है, गोरुमारा है, नेओरा है, नेओरा घाटी, ठीक है, सिंगलीला, सुंदरवन, जल्दापारा। जल्दापारा ये देखिए इंपॉर्टेंट है, जल्दापारा में क्या है? एक सिंग वाला गैंडा पाया जाता है, ठीक है। ये हो गया पश्चिम बंगाल। अब पश्चिम बंगाल की बात आई है तो पश्चिम बंगाल का थोड़ा सा हम मैप देख लेते हैं, ठीक। ये देखिए रेड कलर का जो है दिख रहा होगा आप लोगों को, ये रेड कलर जो है किसका है? पश्चिम बंगाल का मैप है, ठीक है। पश्चिम बंगाल के पड़ोसी में कौन कौन से, ये हमको देखना है। तो पश्चिम बंगाल ये, ये देखिए क्या है, सिक्किम, इधर ये सट रहा है जो, ये आपका है असम, ठीक। उधर क्या हो गया सिक्किम, इधर हो गया असम, फिर इधर आ जाएंगे आपका बिहार, ये देखिए बिहार है, इधर झारखंड है, ठीक है। झारखंड के बाद क्या पड़ता है नीचे छत्तीसगढ़, ओ सॉरी क्या है ये झारखंड, झारखंड के बाद उड़ीसा, छत्तीसगढ़ तो यहाँ पड़ जाता है। और ये देखिए आंध्र प्रदेश इधर आ जाता है, यहाँ पे क्या है उड़ीसा है, उड़ीसा के बगल में है छत्तीसगढ़। तो इसके कौन कौन से पड़ोसी राज्य हुए हैं? पहला है सिक्किम, दूसरा है बिहार, तीसरा है झारखंड, चौथा है उड़ीसा और इधर पांचवा जो था असम, ठीक है। ये बांग्लादेश, ये ये बांग्लादेश है, इधर पड़ जाता है भूटान और इधर नेपाल, ऊपर क्या है चाइना। ठीक, ये हो गया मैपिंग वाला काम। तो मैप देखने का तरीका मतलब आप, आप अपने छोटे से मैप में देखिएगा, मतलब एक रुपए का जो मैप आता है वहाँ पर लेकर भरिएगा तो उससे ज़्यादा समझ में आएगा। और चीज़ें जो हैं जब भरेंगे आप तो ज़्यादा दिन तक, ज़्यादा देर तक बैठे रहेंगे दिमाग में, तो इसलिए मैप का प्रैक्टिस कराया जाता है या किया जाता है। ठीक है, सॉरी, एडीबी की बात आई थी तो एडीबी के बारे में जान लीजिए, किसने दिया था पश्चिम बंगाल की प्रगति के लिए, तो एडीबी ने दिया था। तो एडीबी के बारे में हम देख लेते हैं। एडीबी का फुल फॉर्म क्या होता है, एशियन डेवलपमेंट बैंक, ये फुल फॉर्म है। इसका स्थापना कब किया गया था, उन्नीस दिसंबर उन्नीस सौ छियासठ को। मुख्यालय कहाँ पे इसका, मनीला यानी फिलीपींस। फिलीपींस की राजधानी क्या है, मनीला। वर्तमान सदस्य में कितने हैं, सिक्सटी सेवन यानी सड़सठ सदस्य हैं। अड़तालीस जो हैं एशिया के हैं और उन्नीस अदर के हैं। ठीक है, वर्तमान इसका अध्यक्ष कौन है, मास क्या है, मास असगु अस्कावा, मास अस्तगु अस्कावा, ये इसके वर्तमान अध्यक्ष हैं। ठीक है, ये हो गया एडीबी के बारे में। एक एक चीज़ देखिए क्वेश्चन में क्या क्या चीज़ें आ रही हैं, सबको वहाँ पे हमको एक साथ ही इंटरलिंक कर लेना है, जोड़ लेना है, एक भी चीज़ छोड़ना नहीं है। तो इससे क्या होता है, जीएस भी कंप्लीट होगा, करंट अफेयर्स भी कंप्लीट होगा। ठीक है, इसीलिए मैं ये करता हूँ और कराता हूँ, मैं खुद इसी तरह मतलब पढ़ता भी हूँ। तो यहाँ से हम बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। हमारा तीसरा क्वेश्चन है, हाल ही में जारी ग्लोबल टेररिज्म इंडेक्स 2020 में भारत की रैंकिंग क्या है? तो इस टाइम भारत की रैंकिंग जो है आठवीं रैंकिंग है। ये देखिए इसमें आप लोगों को दिख रहा होगा, ये देखिए आठवीं रैंकिंग है भारत की। ठीक है, तो आठवीं रैंकिंग या आठवें स्थान पे भारत टेररिज्म इंडेक्स में आया है। इसका कहने का तात्पर्य ये है कि ग्लोबल यानी वैश विश्व में, पूरी दुनिया में सबसे ज़्यादा प्रभावित होने वाला जो देश है वो इंडिया है। प्रभाव सबसे ज़्यादा प्रभावित होने वाले देशों में आठवें नंबर पे क्या है, इंडिया है। ठीक है, सबसे ज़्यादा क्या है पहले देखिए यहाँ पे पहले नंबर पे अफगानिस्तान, इस इंडेक्स से आप देख सकते हैं अफगानिस्तान सबसे ज़्यादा है, फिर पाकिस्तान है, उसके बाद इसी श्रृंखला में आएंगे तो इंडिया जो है आठवें स्थान पे पड़ता है। ठीक है, और यहाँ पे देखिए पूरा इंडेक्स दिया हुआ है, इसको आप लोग देख लीजिएगा। ठीक है, ये इंडेक्स जो है कौन निकालता है उसके बारे में है, और पहले दूसरे और तीसरे स्थान पे कौन है ये हम यहाँ पे देखते हैं। ग्लोबल टेररिज्म इंडेक्स 2020 में पहले स्थान देखिए पाकिस्तान मैंने बता ही दिया, दूसरे स्थान पे इराक आया है, तीसरे पे नाइजीरिया आया है, आठवें पर अपना भारत है। तो सबसे ज़्यादा प्रभावित होने वाले देशों की ये सूची है। पहले पर मतलब सबसे ज़्यादा अफगानिस्तान प्रभावित है, उसके बाद फिर दूसरे नंबर पे इराक प्रभावित है, तीसरे नंबर पे नाइजीरिया प्रभावित है, और आठवें नंबर पे क्या प्रभावित है अपना भारत। ये जो देश हैं ये सबसे ज़्यादा आतंकवाद से प्रभावित हैं, ठीक है। अब इस इंडेक्स को निकालता कौन है? तो इस इंडेक्स को निकालने वाला है E sorry I E P. I E P का मतलब है इंस्टीट्यूट, ये देखिए फुल फॉर्म है यहाँ पे, institute for economics and peace, वैश्विक शांति सूचकांक ये निकालता है, ठीक है। इसकी स्थापना कब की गई थी? 2007 से 8 के बीच में इसकी स्थापना की गई थी। मुख्यालय कहाँ पे है इसका? ऑस्ट्रेलिया, यानी कि सिडनी। ये सिडनी जो है कभी-कभी गलतफहमी हो जाती है या कंफ्यूज हो जाते हैं लोग, ऑस्ट्रेलिया की राजधानी सिडनी बता देते हैं, बल्कि ऑस्ट्रेलिया की राजधानी क्या है यहाँ पे देखिए सी, सी फॉर कैपिटल, यानी कैपिटल मतलब राजधानी। ऑस्ट्रेलिया की राजधानी क्या है? कैनबरा, ये याद रखिएगा। सिडनी वहाँ का एक प्रमुख और बड़ा शहर माना जाता है ऑस्ट्रेलिया का, ठीक है। तो इसलिए सिडनी का बड़ा नाम रहता है। तो ऑस्ट्रेलिया की राजधानी कैनबरा है, ना कि सिडनी। इसकी शाखाएँ कहाँ कहाँ पे हैं? न्यूयॉर्क, मैक्सिको और द हेग. ये देखिए द हेग से आप लोगों को याद आ जाना चाहिए, यहाँ पे इंटरनेशनल न्यायालय है, ठीक है, इंटरनेशनल कोर्ट। संस्थापक इसे कौन है? स्टीव किल्लेली इसके संस्थापक थे, ठीक है, ई आई ई पी के संस्थापक। तो यहाँ देखिए एक एक चीज़ यहाँ पे क्लियर हो गया हमारा। ये पूरा आप लोग पढ़ लीजिएगा ग्लोबल टेररिज्म इंडेक्स के बारे में, जी टी आई क्या है, कैसे है, ये पूरा मैंने लगा दिया है, ठीक है। भारत के बारे में पढ़ लीजिएगा, आतंकवाद से सबसे अधिक प्रभावित होने वाले देश, ये मैंने लगा दिया है। तो ये सारी चीज़ें पढ़ लीजिएगा, थोड़ा सा जानकारी रहेगी तो अच्छा रहेगा कि क्या चल रहा है भारत में, विश्व में। तो ये सारी चीज़ें हैं, बढ़ते हैं नेक्स्ट। चौथा क्वेश्चन है हमारा आज का, हाल ही में बी आर ओ का नया महानिदेशक किसे नियुक्त किया गया है? चौथा क्वेश्चन क्या है, हाल ही में बी आर ओ का नया महानिदेशक किसे नियुक्त किया गया है, ठीक है। तो इसका आंसर हमारा हो जाएगा राजीव चौधरी। ये देखिए राजीव चौधरी जी हैं, बी आर ओ का अभी हाल ही में महानिदेशक इनको नियुक्त किया गया, ठीक है। बी आर ओ की बात आई है तो बी आर ओ का फुल फॉर्म देख लेते हैं, बॉर्डर रोड्स ऑर्गेनाइजेशन का फुल फॉर्म है। स्थापना सात मई उन्नीस सौ साठ को हुआ था। संस्थापक कौन थे? जवाहरलाल नेहरू थे। मुख्यालय इसका नई दिल्ली में है और सत्ताईसवें इसके ये महानिदेशक हुए कौन? राजीव चौधरी जी। ये किसका स्थान लेंगे? हरपाल सिंह का स्थान ग्रहण करेंगे, ठीक है। पूरा बी आर ओ का <clears throat> हम लोगों ने देख लिया। पांचवा क्वेश्चन क्या है, हाल ही में नौसेना दिवस मनाया गया है, कब मनाया गया है? तो हाल ही में नौसेना दिवस चार दिसंबर को मनाया गया है, ये याद रखिएगा। नौसेना दिवस आया बात आई है तो लोग यहीं पे छोड़ देते हैं, लेकिन इसका हमको थोड़ा सा हिस्ट्री जानना है। भारतीय नौसेना की स्थापना कब की थी? छब्बीस जनवरी उन्नीस सौ पचास को। ये स्थापना हुई थी छब्बीस जनवरी उन्नीस सौ पचास को, बट कानून, भारतीय नौसेना कानून पारित हुआ था आठ सितंबर उन्नीस सौ चौंतीस को, ये याद रखिएगा। और इसके प्रमुख कौन है इस टाइम? एडमिरल करमबीर सिंह इसके वर्तमान में प्रमुख हैं। ये किसके अधीन आता है? रक्षा मंत्रालय के अधीन आता है, ठीक है।
और ये दिवस जो है चार दिसंबर को ही क्यों मनाया जाता है, जबकि इसकी स्थापना होती है छब्बीस जनवरी उन्नीस सौ पचास को, कानून भी पारित होता है आठ सितंबर उन्नीस सौ चौंतीस को। तो इसमें से ये कुछ समझ में नहीं आता है कि चार दिसंबर को ही क्यों मनाया जाता है। तो चार, ये यहाँ पे देख लीजिए, चार दिसंबर को क्यों मनाया जाता है, क्योंकि चार दिसंबर उन्नीस सौ इकहत्तर को ही भारतीय नौसेना ने ऑपरेशन त्रिशूल शुरू किया था, जिसके तहत पाकिस्तान के कराची में नौसैनिक अड्डे को तहस नहस कर दिया था। किसने? भारतीय नौसेनाओं ने, ठीक है। इसलिए चार दिसंबर को क्या मनाया जाता है? भारतीय नौसेना दिवस, उनकी महानता को देखते हुए। हमारा आज का छठवां क्वेश्चन है, सिक्स्थ क्वेश्चन है, लोकसभा के महासचिव के रूप में किसे, क्या है, महासचिव के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? अभी हाल ही में महासचिव के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? उत, आ, क्या है, उत्पल, उत्पल कुमार सिंह को। इन्हीं को क्या किया गया है, नियुक्त किया गया है महासचिव के रूप में, ठीक है। तो लोकसभा की बात आई है, उत्पल कुमार सिंह याद रखिएगा, लोकसभा के महासचिव के रूप में नियुक्त किया गया इनको, ठीक है। ये किस अनुच्छेद के अंतर्गत आता है लोकसभा? अनुच्छेद इक्यासी के अंतर्गत इसका गठन करने की प्रक्रियाओं के बारे में बताया गया लोकसभा का, याद रखिएगा लोकसभा का बताया गया। कार्यकाल इसका कब होता है? पाँच साल का होता है। इसका अन्य नाम क्या है? लोकसभा का अन्य नाम क्या है? अस्थायी सदन, लोकप्रिय सदन, निम्न सदन, हाउस ऑफ पीपुल, ये इसके अन्य नाम है। अस्थायी सदन याद रखिएगा, अस्थायी सदन, लोकप्रिय सदन, निम्न सदन और हाउस ऑफ पीपुल, ये इसके अन्य नाम है। अध्यक्ष कौन है? ओम बिरला, आप लोगों को पता होगा ओम बिरला, ठीक है। ये यहाँ के लोकसभा के बारे में हो गई, ठीक है। उत्पल कुमार सिंह याद रखिएगा महासचिव हैं लोकसभा के। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। आज का सातवां क्वेश्चन है, हाल ही में एक दिसंबर उन्नीस सौ बीस को किस राज्य ने अपना अट्ठावनवां राज्य दिवस मनाया है? तो यहाँ पे हमारा आंसर हो जाएगा नागालैंड ने। नागालैंड ने अभी हाल ही में एक दिसंबर को अपना अट्ठानवां राज्य दिवस मनाया है, ठीक है। नागालैंड की बात आई है तो नागालैंड का पुनर्गठन देख लेते हैं, पुनर्गठन से इसका है तो पुनर्गठन इसका हुआ था एक दिसंबर उन्नीस सौ तिरसठ को, ये भारत का सोलहवां राज्य बना था, ठीक है। एक दिसंबर को पुनर्गठन हुआ था, इसीलिए एक दिसंबर को नागालैंड अपना अट्ठानवां राज्य दिवस मना रहा है इस बार, ठीक है, मनाया है। पुनर्गठन एक दिसंबर उन्नीस सौ तिरसठ को हुआ। यहाँ के मुख्यमंत्री कौन है? नेफ्यू रियो, ये याद रखिएगा, नेफ्यू रियो यहाँ के मुख्यमंत्री। राज्यपाल कौन है? आर्यन रवि। वन्य जीव अभ्यारण्य यहाँ पे एक ही है फाकिम, और राष्ट्रीय उद्यान भी एक ही इंटाकी, ठीक है। राजधानी इसकी है कोहिमा, और यहाँ के लोक नृत्य जो है ये प्रमुख है, याद रखिएगा, नूरालीम लीम खैवा चोंग, ये यहाँ के लोक नृत्य है। कहाँ का? नागालैंड का, ठीक है।
अब देखिए नागालैंड की बात है तो थोड़ा सा नागालैंड के बारे में हम मैप में देख लेते हैं कि इसका पड़ोसी कौन कौन सा है। तो यहाँ से देखेंगे, ये देखिए अरुणाचल प्रदेश, ठीक है, ये देखिए अरुणाचल प्रदेश है। तो यहाँ तक क्या है, रेड तक जो रेड कलर दिख रहा होगा ये ही है नागालैंड। तो यहाँ तक ये देखिए अरुणाचल प्रदेश हो गया। ऊपर मैंने बताया अभी असम है पिछले वाले क्वेश्चन में, असम हो, अरुणाचल प्रदेश हो गया, असम हो गया, ठीक। उसके बाद इसके जस्ट नीचे देखेंगे तो किससे सटा हुआ है ये, मणिपुर से, ठीक है। तो इसके कुल कितने पड़ोसी राज्य हैं, तीन। कौन कौन से, अरुणाचल प्रदेश, असम और मणिपुर, इसके तीन पड़ोसी राज्य हैं। इधर चाइना आ जाएगा और इधर म्यांमार आ जाएगा। आज का आठवां क्वेश्चन है हमारा, एट्थ क्वेश्चन, हाल ही में उत्तराखंड में सूर्यधर झील का उद्घाटन किसने किया है? हाल ही में उत्तराखंड में सूर्यधर, सूर्यधर <clears throat> झील का उद्घाटन किया गया है, तो ये एम वेंकैया नायडू द्वारा, सॉरी त्रिवेंद्र सिंह के द्वारा, त्रिवेंद्र सिंह रावत के द्वारा क्या किया गया है, उद्घाटन किया गया है। बात आई उत्तराखंड का, तो उत्तराखंड के बारे में हम लोग देख लेते हैं। उत्तराखंड का पुनर्गठन कब किया गया था? और नौ नवंबर दो हज़ार, सॉरी एक मिनट यार, उत्तराखंड का पुनर्गठन कब किया गया था? नौ नवंबर सन 2000 को इसका पुनर्गठन किया गया था, ठीक है, याद रखिएगा नौ नवंबर 2000 को। राजधानी इसकी क्या है? देहरादून। सीएम यहाँ के कौन है? त्रिवेंद्र सिंह रावत जी। राज्यपाल कौन है? बेबी रानी मौर्य यहाँ की राज्यपाल हैं। और यहाँ का राष्ट्रीय उद्यान, राष्ट्रीय उद्यानों की संख्या या नेशनल पार्कों की संख्या यहाँ पे कितनी है? कुल राष्ट्रीय पार्कों की संख्या है छः। पहला क्या है? गंगोत्री, गोविंद पशु विहार, नंदा देवी फूलों की घाटी, याद रखिए फूलों की घाटी भी यहीं पे है उत्तराखंड में, और वही राष्ट्रीय उद्यान भी है, नेशनल पार्क भी है। उसके बाद राजाजी नेशनल पार्क या राजाजी राष्ट्रीय उद्यान। तो इस तरह कुल यहाँ के छः राष्ट्रीय उद्यान हैं। राजाजी किस लिए फेमस है? यहाँ पे बाघ और तेंदुआ पाया जाता है, ठीक है, उनका संरक्षण किया गया है। उसके बाद लोक नृत्य क्या क्या है यहाँ पे? गढ़वाली, कुमायूं, कजरी, झोरा, रासलीला, चपादी, ये यहाँ के क्या है? लोक नृत्य हैं, ठीक है। और वन्य जीव अभ्यारण्य जो है यहाँ पे केदारनाथ है, ठीक है, ये याद रखिएगा, वन्य जीव अभ्यारण्य कौन सा है? केदारनाथ, ठीक।
अब मैप में हम देखते हैं उत्तराखंड को, तो उत्तराखंड के जस्ट ऊपर क्या है? हिमाचल प्रदेश। उधर आ जाता है हिमाचल प्रदेश और इसी के जस्ट बगल में क्या है? हरियाणा। क्या है? हरियाणा। और उसी के जस्ट बगल में अपना प्यारा सा उत्तर प्रदेश, ठीक है। तो ये इसके तीन पड़ोसी राज्य हो गए। इधर आपका चाइना लग जाता है या तिब्बत कह सकते हैं आप, तिब्बत या चाइना। तो इसके तीन पड़ोसी राज्य हैं। हमारा नौवां क्वेश्चन है आज का, हाल ही में किस राज्य सरकार ने माजेर हाट ब्रिज का नाम बदलकर जय हिंद कर दिया? सुभाष चंद्र बोस के नाम पे किया है ये बात, मतलब ये नाम। तो ये पश्चिम बंगाल सरकार ने किया है। किस सरकार ने? पश्चिम बंगाल सरकार ने किया है। माजेर हाट ब्रिज का नाम बदलकर जय हिंद कर दिया गया, याद रखिएगा। ये थोड़ा सा हिस्ट्री देख लीजिए। पश्चिम बंगाल के मुख्यमंत्री ममता बनर्जी ने सुभाष चंद्र बोस की 125वीं जयंती के उपलक्ष्य में कोलकाता में नवीनतम माजीरहट्टा ब्रिज का नाम बदलकर जय हिंद पुल कर दिया। इस नए पुल को पुराने पुल के स्थान पर बनाया गया जो सितंबर 2008-18 में ढह गया था। यह पुल 650 मीटर लंबा और कोलकाता के मध्य भाग को बेहाला और अन्य दक्षिणी पश्चिमी उपनगरों से जोड़ता है। ठीक, यहाँ से इतना ही। और क्योंकि मैंने पश्चिम बंगाल के बारे में इसके पहले ही क्वेश्चन में बता दिया था, तो वहाँ पे अब इसकी ज़रूरत नहीं है बताने की फिर से। दसवां क्वेश्चन और अंतिम क्वेश्चन आज का है, हाल में पूर्व राष्ट्रपति डॉक्टर कलाम के जीवन पर लिखी पुस्तक का विमोचन किसने किया? जैसा कि फोटो में देख के आप लोगों को पता हो गया होगा, वह एम वेंकैया नायडू जी, जो हमारे भारत देश के क्या हैं, उपराष्ट्रपति हैं और प्लस राज्यसभा के सभापति भी यही हैं। ठीक है, तो एम वेंकैया नायडू ने विमोचन किया है। तो इसकी, इस किताब के बारे में थोड़ा सा जान लीजिए, किस किताब का नाम क्या है कि forty years with Abdul Kalam untold story, यानी कि 40 साल अब्दुल कलाम के साथ अनसुनी कहानी। ठीक, इसके लेखक कौन है? शिव थानू पिल्लई इसके लेखक हैं। पुस्तक जो है ये कहाँ से प्रकाशित की गई, किस प्रकाशन से? तो एल एल पी के द्वारा ये प्रकाशित की गई है। प्रस्तावना को, इस किताब की प्रस्तावना को हमारे प्रणब दा जी लिखे हैं, यानी कि प्रणब मुखर्जी ने लिखा है इसकी प्रस्तावना को। तो यहाँ क्वेश्चन होता है हमारा समाप्त। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए देखते रहिए Innovative G S knowledge. जय हिंद, जय भारत, नमस्कार।